नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Kanhaiya GS World पे। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मुख्य सेविका भर्ती 2022 से संबंधित, जो कि सबसे ज़्यादा लोगों का कन्फ्यूजन है और कमेंट आ रहा है कि शैक्षणिक योग्यता को लेकर। हालांकि फॉर्म तीन तारीख से ही भरे जा रहे हैं और 24 इसका लास्ट डेट है। तो शैक्षणिक योग्यता को लेकर के जिन लोगों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है वह कन्फ्यूजन में जी रहे हैं कि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर है, थर्ड ईयर में नहीं है, या फिर थर्ड ईयर में आ, मतलब एक ही साल है, क्या हम भर सकते हैं इसके लिए। और पेट के कट ऑफ के लिए यानी कि पीईटी के लिए कितना नंबर होना चाहिए कि हम सेफ रहें, इससे संबंधित भी बहुत लोगों का आ रहा है कमेंट, ठीक है। और एग्ज़ाम कब तक हो सकता है इस पर बात करेंगे, और कमेंट भी हमने लिया है बहुत लोगों का, तो उस पर बारे में बात करेंगे, और Syllabus के बारे में भी हम बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले यदि आप आए हैं यहाँ पर Kanhaiya GS World पे पहली बार, तो नीचे जो ऐसा सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा है इसको तो दबा दीजिए और घंटे वाले निशान को भी दबा दीजिएगा, इससे नोटिफिकेशन मिलेगा जो भी वीडियो हम डालेंगे। और यहाँ पर लाइक वाला बटन इसको भी दबाना न भूलें। तो देखिए बहुत सारे लोगों का यहाँ पर कमेंट आया, अभी भी यहाँ पर कंफ्यूजन है कि जॉब परमानेंट है या फिर टेम्प्रेरी है, ठीक है। तो हमने शुरुआती एक वीडियो में बता दिया कि यह टेम्प्रेरी है, लेकिन यह टेम्प्रेरी नहीं है, यह है परमानेंट। क्यों, अभी हम आगे बात करेंगे। और बीएससी वाले एलिजिबल हैं कि नहीं, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए कमेंट, यहाँ पर पहले एक बार देख लीजिए, लास्ट डेट से पहले अप्लाई कर लीजिएगा। यहाँ पर दे रहा है कि तीन तारीख से यानी कि तीन अगस्त से फार्म इसके स्टार्ट हो चुके हैं और चौबीस तक इसकी लास्ट डेट है, यानी कि अब दस दिन और बचे हैं। और शुल्क जमा करने या फिर संशोधन करने की अंतिम तिथि इकतीस आठ दो हज़ार बाईस तक है, यानी कि आप में यदि फॉर्म भरा है, कोई भी गलती हो गई है तो इकतीस तारीख से पहले ही संशोधन कर लेना है, ठीक है। और फीस भी सबमिट कर देना है इकतीस से पहले। और यह सब, इन सब के बारे में तो हमने बहुत बताया है, तो यहाँ पर बात नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक मिनट देखिए, यहाँ पर कितना सारा लोगों का कमेंट आया इसके बारे में देखिए, देखते हैं। यहाँ पर एक लोगों ने लिखा है आर्मी ब्लिंक ने कि तेईस नंबर है पेट में, क्या हमारा हो जाएगा कि नहीं, ठीक है, इसके बारे में बात करेंगे। और देखिए यहाँ पर नीचे है इनका परमिला चौधरी, इसमें माइनस मार्किंग है या नहीं, यानी रहेगा कि नहीं। तो देखिए अभी तक Syllabus नहीं आता है, जब Syllabus आता है तो उसी में मेंशन किया रहता है कि एक बटा तीन निगेटिव मार्किंग है कि एक बटा चार है। तो अभी इसका Syllabus नहीं आया है। जैसे ही ऑफिशियल Syllabus आएगा उसमें नोट किया रहेगा कि माइनस मार्किंग रहेगा कि नहीं रहेगा। लेकिन UP ट्रिपल एस सी जिस प्रकार से करता है UP ट्रिपल एस सी, ठीक है, उसके हर एक परीक्षा में माइनस मार्किंग रहता है और अधिकतर परीक्षाओं में एक बटा चार माइनस मार्किंग रहता है। तो जहाँ तक प्रबल संभावना है कि माइनस मार्किंग एक बटा चार देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए कमेंट है Anshika Gupta, sir ji last year sociology है और होम साइंस नहीं है, सोशोलॉजी या ए आर का मतलब या सोशोलॉजी या होम साइंस नहीं है तो क्या फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं? तो देखिए पहले उसी के बारे में बात कर लेते हैं, फिर पढ़ेंगे कमेंट। देखिए एकदम सेम चीज़ ऐसे ही लिखा हुआ है नोटिफिकेशन में, लिखा है कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय में से एक विषय में, ध्यान से देखिएगा यहाँ पर लिखा है समाजशास्त्र, ठीक है, या समाज कार्य या गृह विज्ञान या पोषण और बाल विकास के साथ, ठीक है। अब यहाँ पर रुक जाना है। फिर यहाँ लिख दिया है कला में स्नातक उपाधि, कला में स्नातक, कला मतलब होता है आर्ट, ठीक है, आर्ट में वो स्नातक उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष, समकक्ष मतलब उसके समान ही कोई हो। तो देखिए यदि आपका समाजशास्त्र है, समाज कार्य है, गृह विज्ञान है या फिर पोषण और बाल विकास है, किसमें, बीए में, तो बीए में यदि आपका यह है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अब बात यहाँ पर फर्स्ट आए, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में, ठीक है। लोगों का कहना है कि यदि हम फर्स्ट ईयर में लिए हैं और सेकेंड ईयर में भी लिए हैं लेकिन थर्ड ईयर में छोड़ दिए हैं, कोई भी विषय उठा लीजिए, मान लीजिए समाजशास्त्र फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड ईयर में है, थर्ड ईयर में नहीं है, या फिर गृह विज्ञान फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में नहीं है, ठीक है, या फिर तीनों साल है। तो देखिए यदि तीनों साल है तो आप तो अप्लाई कर ही सकते हैं, और दो साल में है तब भी अप्लाई कर सकते हैं, एक साल में है तब भी अप्लाई कर सकते हैं। कुल मिला जुला के बात यह है कि तीनों साल में से तीनों साल में से किसी भी वर्ष में आपका इन सब्जेक्टों में से कोई भी एक सब्जेक्ट या फिर एक से अधिक रहे तो और बढ़िया है। तो तीनों साल में से कोई भी साल में यदि आपका समाजशास्त्र, समाज कार्य या गृह विज्ञान या पोषण और बाल विकास के साथ कला में स्नातक है तो आप इसमें हंड्रेड परसेंट अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई ज़रूर करिएगा, ठीक है। अब यह डाउट तो दूर हो गया। अब यहाँ पर लिखा है समकक्ष। देखिए समकक्ष में क्या आता है, तो यहाँ पर बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया है कि बीएससी हमने किया है, क्या अप्लाई कर सकते हैं? तो साफ-साफ बात है यहाँ पर बीएससी वाले अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर बोल दिया है कि आर्ट में होना चाहिए। आर्ट मतलब, मतलब कला मतलब होता है आर्ट साइंस, आर्ट साइंस मतलब होता है बीए, ठीक है। तो बीएससी वाले यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और समकक्ष, समकक्ष में यहाँ पर बीएड होता है ना, बीएड दो साल का, एक साल और दो साल, तो बीएड भी इसके समकक्ष ही आ जाता है। तो बीएड में यदि इन सब्जेक्टों में से, ठीक है, जो भी यहाँ पर दिया हुआ है समाजशास्त्र, समाज कार्य, गृह विज्ञान और बाल और विकास के साथ कला में, ठीक है, इन सब्जेक्टों में से कोई भी आप में बीएड है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं, इसके अलावा एलिजिबिलिटी नहीं है। अब देखिए यहाँ पर कि, पेट में कितना नंबर होना चाहिए इस पर बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक बार कमेंट देख लीजिए, सबके कमेंट का जवाब।
यहाँ पर सर मेरे बत्तीस मार्क्स पेट में है, क्या हो सकता है? अभी इस पर बात करेंगे। यहाँ पर है बीए रिजल्ट नहीं आया है तो क्या फॉर्म फिलअप कर सकते हैं? नहीं कर सकते, क्योंकि बीए में जो मार्कशीट है उसका नंबर और रोल नंबर सब चीज़ पड़ता है। जब मार्कशीट ही नहीं आया है, रिजल्ट ही नहीं आया है, तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। सर मैं एस सी से हूँ, पैंतीस नंबर है, बीए सोशोलॉजी साइंस से, क्या मैं शॉर्ट लिस्ट हो जाऊँगी? प्लीज़ रिप्लाई। ठीक है, अभी इस पर बात करेंगे। यहाँ पर सर बीए में दो साल सोशोलॉजी है, थर्ड ईयर में नहीं है, क्या हम भर सकते हैं? बिल्कुल भर सकते हैं। हमने अभी अभी बताया कि तीनों साल में से कोई भी एक साल में आपका संबंधित विषय में से होना चाहिए। यहाँ पर है जय हिंद सर, ठीक है। और यहाँ पर देखिए सर कौन से साइट पे फॉर्म फिल होगा, तो UP ट्रिपल एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट पर फॉर्म फिल हो रहा है। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, सर मैं सामान्य महिला हूँ, मेरे पास ई डब्ल्यू एस भी है, तो इनमें से सामान्य लगाऊँ या फिर E W S? E W S लगाइए। ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ बहुत ही कम जाता है। अभी अभी एक परीक्षा हुआ है महिला स्वास्थ्यकर्ता का, इसमें ई डब्ल्यू एस का मात्र तीन नंबर कट ऑफ गया है, तो ई डब्ल्यू एस होने के बाद बहुत फ़ायदा मिल जाता है। पचास प्लस वालों का मेरिट लग जाएगी कि नहीं, टेल मी, तो ज़रूर बताएंगे। यहाँ पर सर इसका Syllabus आने के कितने चांसेस हैं, तो Syllabus के बारे में जान लीजिएगा। इसका अभी तक ऑफिशियल Syllabus जारी नहीं किया गया है और Syllabus जो है बहुत ही जल्द साइट पे देखने को मिलेगा। जैसे ही Syllabus आएगा हम उसके बारे में वीडियो बना करके अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर मैं बीएससी से हूँ, क्या मैं फॉर्म डाल सकती हूँ? नहीं, बीएससी वाले यहाँ पर डाल नहीं सकते फॉर्म। यहाँ पर बता रहा है कि जॉब अस्थायी है, तो देखिए जॉब अस्थायी उसके बारे में यहाँ पर पहले ही बात कर लेते हैं। ठीक है, जॉब अस्थायी, जब आप नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है साफ साफ अभियुक्ति में जॉब अस्थायी और अस्थायी, तो यहाँ पर लिखा है अस्थायी। अस्थायी का मतलब होता है परमानेंट नहीं है। तो क्या ऐसा है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। जॉब क्या है, पूरी तरीके से अस्थायी है। अस्थायी है मतलब सरकारी है, परमानेंट है। तो यहाँ पर अस्थायी क्यों लिखा है? क्योंकि कोई भी जब फॉर्म आता है तो वह जो इसमें लिखा रहता है अस्थायी लिखा रहता है, चाहे आप कोई सा भी उठाकर देख लें। यह दो साल तक अस्थायी रहता है, उसके बाद इसे परमानेंट किया जाता है। ठीक है, और अस्थायी जॉब की बात करें तो UP ट्रिपल एस सी जो है कोई भी अस्थायी यानी कि संविदा पर या फिर प्राइवेट जॉब का फॉर्म नहीं निकालती, नहीं पेपर करवाती है। तो यह जॉब पूरी तरीके से सरकारी है, परमानेंट है, अस्थायी है। ठीक है, Syllabus Syllabus अभी जारी नहीं किया गया है। अब देखिए यहाँ पर पेट में कितना नंबर चाहिए कि हम फॉर्म भरें, तो आपका पेट में यदि जीरो प्लस है तो सभी लोग इसमें फॉर्म ज़रूर अप्लाई करें, क्योंकि आने के साथ यानी कि शॉर्ट लिस्ट होने के चांस बहुत ज़्यादा इसमें संभावना है। क्योंकि अभी अभी पेपर महिला स्वास्थ्यकर्ता का हुआ था, उसमें जीरो नंबर से ज़्यादा जिसका जिसका भी था सबका शॉर्ट लिस्ट हो गया था और बहुत ही कम फॉर्म पड़ा था। और इसमें फॉर्म की संख्या की बात करें तो फॉर्म कितना भरा गया है इस पर भी हम वीडियो लाएंगे जल्द, लेकिन इसमें जान लीजिए फॉर्म बहुत ही कम भरा जाएगा। इसके पीछे कई कारण हैं, क्योंकि जिस समय यह फॉर्म आया है बहुत लोगों को पता ही नहीं था कि बहुत सारे लोगों ने पेपर ही नहीं दिया था पेट का, ठीक है, क्योंकि पिछले वर्ष पेट हुआ था 2021 में, इसके बारे में उतना ज़्यादा लोग जागरूक नहीं थे, पेट नहीं दिए थे। तो बहुत सबसे बड़ी बात है यहाँ पर पेट बहुत कम लोगों ने दिया है, इसलिए कम लोगों का अप्लाई भी होगा, ठीक है। जब कम लोग अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर कट ऑफ भी बहुत कम जाएगी पेट की। और दूसरी बड़ी बात है कि यहाँ पर जो संबंधित विषय दे दिया, समाजशास्त्र दे दिया, गृह विज्ञान दे दिया, समाज कार्य दे दिया है, तो इसमें बहुत कम ही लोग फॉर्म भरते हैं। और इसके अलावा यह टोटल महिलाओं के लिए सीट है, यह तीसरी बड़ी बात है, ठीक है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पर पेट में शॉर्ट लिस्टेड होने के चांस जीरो नंबर से प्लस जिसका भी है सबका चांस है। हालांकि अधिकतम यदि जाए तब भी 10 से 15 नंबर, इससे ज़्यादा इसमें नहीं जाना चाहिए। तो जिसका भी जीरो प्लस है सभी लोग उम्मीद लगाए रखें, क्योंकि शॉर्ट लिस्ट होने के चांसेस आपके भी बनते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात करें बात करें यहाँ पर एग्ज़ाम कब तक हो सकता है, तो एग्ज़ाम बहुत ही जल्द होगा, क्योंकि देखिए फॉर्म अभी भरा जा रहा है, 24 को इसकी समाप्त हो जाएगी, यानी अगस्त में ही ख़त्म हो जाएगा। फिर सितंबर अक्टूबर एक दो महीने लग, एक महीने लगता है इसका स्क्रूटनी करने में, सितंबर अक्टूबर चला जाएगा, फिर नवंबर, तो नवंबर लास्ट या फिर दिसंबर में, ठीक है, मान चलिए दिसंबर के शुरुआती में या फिर नवंबर लास्ट में पेपर हो जाना चाहिए। तो पेपर भी इसका जल्द होगा। और इसके बारे में यहाँ पर वेतन के बारे में कितना मिलता है, ठीक है, और भी इसके डिटेल वीडियो हमने बना दिया है ऑलरेडी, आप चैनल के playlist में जा कर के देख सकते हैं, ठीक है। यदि अब भी कोई डाउट है तो नीचे कमेंट एक बार ज़रूर करिएगा, और वीडियो यदि पसंद आया है तो यहाँ पर लाइक वाला बटन इसको भी दबा करके सब्सक्राइब वब्सक्राइब करके नीचे मतलब घंटा वंटा दबा दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।